जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेन का 3.2 का क्वेश्चन नंबर वन। तो इसमें जो क्वेश्चन है हमारा वो कह रहा है कि आफ्ताब की उम्र जो हमने मानी है वो एक्स वर्ष और बेटी की उम्र जो मानी है वाई वर्ष। अब वो कह रहा है सात साल पहले, यानी कि जब पहले होगा तो हम माइनस कर देंगे तो हमारी उम्र हो जाएगी एक्स माइनस सात और बेटी की हो जाएगी वाई माइनस सात। उसके बाद वो कह रहा है कि सात साल पहले मेरी उम्र जो है वो बेटी की सात गुनी थी, तो मेरी उम्र यानी कि आफ्ताब की उम्र बेटी की सात गुनी थी, तो सात गुना कर दिया। अब तो हमारा इक्वेशन बनने वाला है एक्स माइनस सात, सात एकम सात और सात सत्ते उनचास, ठीक है। अब हम सबको उठा के इधर ले जाएंगे तो सभी के निशान बदल जाएंगे, ठीक है। ये देखिए निशान बदल गए हैं, है ना, बराबर में ज़ीरो। तो x minus seven y, forty nine में से सेवन को माइनस किया तो फोर्टी टू, ये हमारा बन गया पहला समीकरण। उसके बाद वो कह रहा है कि तीन साल बाद, तो तीन साल बाद जब होगा तो बाद होगा ना, तो प्लस हो जाएगा, तो आफ्ताब की उम्र हो जाएगी x plus तीन और बेटी की उम्र हो जाएगी वाई प्लस तीन। तो कह रहा है तीन साल बाद मेरी उम्र बेटी की तीन गुनी हो जाएगी, ठीक है। तो बेटी की तीन गुनी हो जाएगी, इसका मतलब तीन से गुना कर देंगे, तो ये एज it is तीन एकम तीन, तीन तिया नौ। अब हमारा समीकरण बन जाएगा। कैसे बनेगा देखते हैं। हम सभी को, इन सभी को उठा के इस तरफ ले आएंगे तो निशान बदल जाएंगे, ठीक है। एक्स माइनस थ्री वाई, नौ में से तीन गया तो छः और बराबर ज़ीरो। तो इस तरह से हमारे दो समीकरण आ गए, ठीक है। अब हम दोनों समीकरण से बनाएंगे ग्राफ। अब देखो बच्चे जो गलती करते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा गलती करते हैं यहाँ पर समीकरण बनाने में। तो देखो हमें क्या करना है, जो सात वाई है, मतलब वाई जो है ना हमारा वो प्लस का होना चाहिए, इसलिए हम इसको उठा के इधर ले जाएंगे, तो ये माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, ये इसको यहीं छोड़ दिया, बयालीस प्लस एक्स, ठीक है, दोनों प्लस के हैं। अब ये यहाँ गुणा हो रहा है तो इधर आके भाग हो गया। अब हम इसमें वैल्यूज़ पुट करेंगे, ठीक है। वैल्यू कैसे पुट करेंगे, हम जब ज़ीरो लेंगे, ठीक है, तो ये देखिए ये यहाँ पे मैंने सॉल्व करके दिखाया है। एक बार लेना है ज़ीरो तो बयालीस ज़ीरो प्लस करेंगे तो कुछ नहीं, तो सात छिक बयालीस, तो हमारा आ जाएगा वाई बराबर छः। एक बार ज़ीरो लेंगे, ठीक है, ये देखो एक बार ज़ीरो लेंगे, हम्म, उसके बाद लेंगे पैंतीस, वैल्यू आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैंने अपने हिसाब से ली है। पैंतीस, तो पैंतीस और दोनों को जोड़ेंगे तो सेवेंटी सेवन, अब ये सात से कटेगा तो आएगा ग्यारह। तो जब ज़ीरो रखा तो आया छः और जब पैंतीस रखा तो आया ग्यारह, ठीक है। चलते हैं दूसरे समीकरण की तरफ। ये देखिए, ये है हमारा दूसरा समीकरण। अब इसमें भी हमें वही करना है, हमें जो माइनस का वाई है ना इसको हमें प्लस का बनाना है, तो इसको हम उठा के उस तरफ ले जाएंगे पहले। तो ये माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। एक्स माइनस छः यहीं रह गया। अब ये दोनों गुणा हो रहे हैं तो ये यहाँ पे आएगा तो हो जाएगा भाग। अब हम x की वैल्यूज़ पुट करेंगे और हमारा y निकलता जाएगा। तो पहली बार हमने रखा है x बराबर ज़ीरो, जहाँ x है वहाँ ज़ीरो माइनस छः, तो ज़ीरो की तो कोई वैल्यू नहीं है। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, हमारा आ गया माइनस टू। ओके, अगली बार हम रखेंगे तीस, तो तीस में से छः गया तो चौबीस, ठीक है। और अब ये कट गया तीन अट्ठे चौबीस, तो हमारा आंसर आया y बराबर एट। इस तरह से जब हमने ज़ीरो रखा तो आया माइनस टू, जब हमने तीस रखा एक्स तो आया एट। तो इस तरह से हमारे दोनों समीकरण के मान निकल कर आ गए हैं। अब हम देखते हैं इसका ग्राफ। ये देखिए, ये हमारा ग्राफ है। अब ग्राफ कैसे बनाते हैं देखो, ये वाली जो लाइन है ये होती है y, ठीक है, और जो ये लाइन होती है ये होती है x। यहाँ माइनस के पॉइंट और यहाँ प्लस के पॉइंट, ठीक है। तो हमारा जो पहला वैल्यू है वो है ज़ीरो और छः, तो यहाँ से ज़ीरो यानी कि x का ज़ीरो और y का छः, ये रहा, ठीक है। X का पैंतीस और y का ग्यारह, तो x का पैंतीस, x का पैंतीस ये रहा, देखो ये रहा हमारा x का पैंतीस और y का क्या था ग्यारह, तो ये रहा हमारा x का पैंतीस और y का ग्यारह यहाँ जाएगा, ये देखिए यहाँ से, ठीक है, y का ग्यारह है ना। अच्छा, उसके बाद है दूसरा समीकरण, x का जीरो y का माइनस टू, ये देखिए x का जीरो और y का माइनस टू, ठीक है। उसके बाद क्या है, x का तीस और y का आठ, तो ये देखिए ये x का तीस और y का ये हो गया हमारा आठ, ये ये देखिए यहाँ से ये आठ। तो इस तरह से जो हमारा दोनों समीकरण का हमने ग्राफ बना दिया। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरे क्वेश्चन में कह रहा है कि माना बैट की कीमत एक्स, ठीक है, और बॉल की कीमत वाई। तो इस तरह हमारा समीकरण बनेगा तीन एक्स प्लस छः वाई बराबर उनतालीस सौ। इन सब में से हमने तीन कॉमन निकाल लिया है, तो इस तरह हमारा समीकरण हो जाएगा एक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ। ये हो गया पहला समीकरण। दूसरा समीकरण एक्स प्लस थ्री वाई बराबर तेरह सौ, ठीक है। तो पहले समीकरण की हम वैल्यू निकालते हैं। देखिए यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ आएगा। अब y हमारा यहाँ ऑलरेडी प्लस का है तो हम इसे यहीं छोड़ देंगे तेरह सौ, और ये जो x है उसको उधर ले जाएंगे तो भी प्लस का है तो इधर आके माइनस का। अब ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं तो ये आके इधर भाग हो जाएगा। अब हम रखेंगे वैल्यूज़, तो x की वैल्यू हमने रखी सौ, ये देखिए x की वैल्यू रखी सौ, तो तेरह में सौ गया तो बारह सौ, और ये दो से कट गया तो दो छः बारह यानी कि छः सौ आ गया y, ठीक है। उसके बाद x की वैल्यू रखी तेरह सौ, तो तेरह सौ माइनस तेरह सौ बटे में दो, तेरह सौ में तेरह सौ गया तो जीरो, और जीरो को दो से भाग किया तो ज़ीरो, ठीक है। समीकरण दो पे चलते हैं। ये देखिए ये हमारा है समीकरण दो, तो प्लस का थ्री वाई यहीं छोड़ देंगे इसको, तेरह सौ ये उधर जाके माइनस एक्स, ठीक है। ये दोनों गुणा हो रहे हैं, इधर आके भाग। अब वैल्यूज़ रख देंगे, x की वैल्यू रखी सौ, सौ रख दिया, तेरह सौ में से सौ गया तो बारह सौ, तीन से कट गया तीन चौक बारह, ठीक है। उसके बाद वैल्यू रखी तेरह सौ, तो तेरह सौ में से तेरह सौ गया तो ज़ीरो, तीन को ज़ीरो से भाग किया तो ज़ीरो। तो इस तरह से हमारी सभी वैल्यूज़ निकल के आ गई हैं। अब हम चलते हैं ग्राफ की तरफ। ये देखिए ये हमारा ग्राफ है। पहला समीकरण हमारा कहता है भाई x का सौ, तो x का है हमारा ये x का सौ और y का छः सौ, ये रहा x का सौ और y का छः सौ, x का तेरह सौ और y का ज़ीरो। तो x का तेरह सौ ये हमारा दूसरे पेज पे चला गया है, ये आ गया हमारा x का तेरह सौ, ठीक है, और y का ज़ीरो, तो ये हो जाएगा y का ज़ीरो और ये हो जाएगा x का हमारा तेरह सौ, ठीक है। उसके बाद दूसरी वैल्यू है x का तेरह सौ और y का ज़ीरो हो चुका है। दूसरे पे चलते हैं समीकरण दो पे, x का सौ और y का चार सौ, ये देखिए x का सौ और y का हो गया चार सौ, तो यहाँ से हमारा पॉइंट हो गया। दूसरी वैल्यू है x का तेरह सौ और y का ज़ीरो, तो x का तेरह सौ हमारा यहाँ है और y का ज़ीरो हमारा यहाँ है, तो इसलिए ये लाइन आके यहाँ पर दोनों तेरह सौ पे मिल जाती हैं। चलते हैं क्वेश्चन थ्री की तरफ।
क्वेश्चन थ्री क्वेश्चन थ्री कह रहा है, सेब की कीमत हमने मानी है एक्स और अंगूर की कीमत हमने मानी है वाई। तो हमारा समीकरण बना टू एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ और दूसरा समीकरण चार एक्स प्लस टू वाई बराबर तीन सौ। तो समीकरण एक पे चलते हैं। देखिए यहाँ आप ध्यान से देखिएगा, वाई हमारा प्लस का है, इसको हम यहीं छोड़ देंगे। एक सौ साठ ये प्लस का उधर जाके माइनस टू एक्स। अब हम वैल्यूज़ रख लेते हैं, एक्स रखेंगे ज़ीरो, तो देखिए जब हम ज़ीरो रखेंगे तो दो ज़ीरो ज़ीरो ख़त्म हो गया, ये बचा एक सौ साठ, तो ये हमारा वाई आ गया। फिर हमने वैल्यू रखी अस्सी, ठीक है, तो ये देखिए अस्सी दूनी एक सौ साठ, एक सौ साठ में से एक सौ साठ गया तो ज़ीरो, तो आ गया ज़ीरो, ठीक है। चलते हैं समीकरण दो की तरफ। ये देखिए यहाँ पर हमारा प्लस का ही है वाई, तो इसको यहीं छोड़ देंगे, ये तीन सौ और ये माइनस हो जाएगा यहाँ जाकर क्योंकि यहाँ प्लस है, और ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं तो इधर आके ये भाग हो गया। अब रखते हैं वैल्यूज़, तो x की वैल्यू रखी हमने ज़ीरो, ये देखिए, ठीक है, तो चार ज़ीरो ज़ीरो ख़त्म, यहाँ हो गया दो तीन सौ बटे दो, तो दो से इसको काटेंगे तो आएगा एक सौ पचास, यानी कि x की वैल्यू रखी ज़ीरो तो आया एक सौ पचास, ठीक है। उसके बाद हमने x की वैल्यू रखी पचहत्तर, ये देखिए पचहत्तर, तो पचहत्तर चौके तीन सौ, तीन सौ में से तीन सौ गया तो ज़ीरो, दो को ज़ीरो से भाग करेंगे तो आंसर आएगा ज़ीरो, ये मैंने यहाँ लिखा नहीं, मैं लिख देती हूँ, ठीक है। इस तरह से हमारी दोनों वैल्यूज़ निकल कर आ चुकी हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं इसके ग्राफ की तरफ। ये देखिए ये है हमारा ग्राफ। तो ग्राफ में हमें यहाँ वैल्यूज़ रख देनी है। ये देखिए ये है x का ज़ीरो और y का एक सौ साठ, ये है x का ज़ीरो और y का एक सौ पचास, ठीक है। दूसरी वैल्यू है हमारी x का अस्सी और y का ज़ीरो और x का ज़ीरो, y ज़ीरो और x का सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना ग्राफ तैयार कर लें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।